हर्याणा की जिले रोहतक की जेल में बन देरा सच्चा सौधा के प्रमो गुरु बाबा राम रहीम के जेल में हालाद बद से बत्तर हो गए हैं ऐसा हम नहीं बलकी ऐसी कई रिपोर्ट सामने आ रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि बाबा अपनी मुह बोली बेटी के लिए तड़प रहा है और वो उसके लिए जेल में रो रहा है बता दें आपको बाबा ने CBI कोर्ट से अपील की है कि वो हनिपरीत को उसके जेल में भेज दे बाबा ने दलील दी है कि हनिपरीत उसकी फीजियो थेरेपिस्ट होने के साथ साथ मसाज करने वाली भी है तो वहीं इसके साथ ही कहा जा रहा है कि वो जेल में खाना नहीं खा रहा है यहीं नहीं उसे अपनी सजा का ऐसा सद्मा लग गया है कि वो पागलों की तरह वहवार कर रहा है बता दें आपको इस बात का खुलासा दलितनेता स्वदेश किराड ने किया है जो की रोहतक जेल मे कुछ दिन थे और किराड की सेर राम रहीम के बगल में ही थी किराड ने बताया कि राम रहीम सबसे यही पूछ रहा है कि मेरी क्या गलती है मैंने क्या किया है वो खड़ा हो पाने की हालत में भी नहीं था वैसे सबसे बड़ी बात तो यह है कि बाबा राम रहीम को अपनी पत का खारिश कर दी SPN 9 निजरूम की रिपोर्ट